हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब लोग? अभी मैं उठ चुकी हूँ और अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े छः और अब मैं उठकर अभी मैंने अपना मुंह वगैरह धोया है, धुल के बस अभी मैं बनाने जा रही हूँ चाय।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं चाय बनाना बनाने लगी हूँ। और यहाँ पर देखिए ये फ्रिज में रख देते हैं ना दूध, तो बिल्कुल मतलब मलाई ऐसी हो जाती है। मलाई एकदम मैंने दूध इसमें निकाला उससे तो मलाई उससे बिल्कुल चिपट गई है, लोटे से निकल ही नहीं रही थी। तो फिर मैंने बहुत कोशिश की इसको <laughs> निकालने की, मगर ये नहीं निकल रही थी। फिर मैंने क्या किया, लोटे को अच्छी तरह से हाथ से साफ़ कर दिया और इसको मैंने हाथ से फिर अच्छी तरह से साफ़ किया। उसके बाद में देखिए हमारी चाय खौलने लगी है अच्छी तरह से। और चाय को अच्छे से खौला लेते हैं तो अच्छी टेस्टी लगती है चाय। और आप नेक थोड़ा सा ही रख के अपन उतार लो तो नहीं अच्छी लगती है। चाय को थोड़ा अच्छा खौला लेना चाहिए। और उसके बाद में देखिए हमारी चाय एकदम रेडी हो गई है। और यहाँ पर ये मैंने अनोखी के लिए पपड़ी मंगाई थी, अनोखी अभी सो रही है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसमें से एक दो पपड़ी मैं खा लूँ, क्योंकि क्या कहते हैं, बोलते हैं कि खाली पेट चाय नहीं पीनी चाहिए, तो इसलिए क्या कहते हैं मैं भी एक पपड़ी खा लेती हूँ। वैसे तो मुझे चाय के साथ सुबह सुबह कुछ भी खाना अच्छा नहीं लगता, मुझे ओनली बस चाय मिल जाए। मुझे कुछ खाने से चाय एकदम ऐसी लगती है कि चाय पी हमने पी ही नहीं है। तो मैंने सोचा लाओ सामने रखी थी तो मैंने बोला चल खा ही लेते हैं। अब ये मैं यहाँ पर पपड़ी खाने लगी हूँ। गरम गरम चाय थी, गरम गरम पपड़ी थी और पपड़ी एकदम गरम थी, तुरंत ही उसमें से ओवन में से निकाली हुई थी दुकान वाले ने, तो गरम थी एकदम पपड़ी। और यहाँ पर काफ़ी टेस्टी लग रही थी पपड़ी खाने में, मुझे अच्छी लग रही है बहुत पपड़ी, बहुत टेस्टी लग रही है खाने में, काफ़ी टेस्ट आ रहा है पपड़ी को। अनोखी जग जाएगी तो उसको भी मैं पपड़ी खिलाती हूँ। फिर उसके बाद में देखिए हमारी बिट्टो रानी जग चुकी है और आकर मुझसे बिल्कुल चिपक गई है। देखिए यहाँ पर बिल्कुल क्यूटी पाई छा, मुन्ना छा, झुन्ना छा मेरा उठ चुका है। और ये मैंने फास्ट कर दिया था, काफ़ी देर में इससे बातें करने लगी थी। और यहाँ पर देखिए गाइस, ये मैंने रात में बर्तन मांज के रख दिए थे तो वो मैं उठा कर रख रही हूँ। उसके बाद में मैं लग गई हूँ यहाँ पे सफाई करने। अनोखी उठ गई थी क्योंकि जब से ये सो रही थी तो मैं सफाई नहीं कर पा रही थी बेड की, तो अब ये उठ गई थी। जब तक ये कॉलगेट वगैरह करने चली गई, फिर आ गई, फिर यहाँ पर मैंने सफाई करने लग गई थी, बेड को झड़काने लग गई थी। सुबह सुबह काफ़ी काम हो जाता है। उसके बाद में मैंने झाड़ू लगाने लगी अपना।
सुबह तो बस यही काम होता है, अपना उठो, झाड़ू पोछा करो। तो यहाँ पर फिर मैं देखिए यहाँ पे दो बार दाई लग गई हूँ धोने में। और सर्दियों में तो क्या है, एक बार धो दो तो कूड़ा इतना नहीं होता है। और गर्मियों में तो बार बार मतलब गर्मियों में हवा चलती है तो बहुत मिट्टी हो जाती है, इसलिए रोज़ ही धोना पड़ता है हमको। ये बाहर वाला कमरा तो हमको रोज़ ही धोना पड़ता है। और उसके बाद मैं देखिए गाइस, मैं यहाँ पर ये बर्तन साफ़ करने आ गई हूँ। और अभी मैं ये बर्तनों की वो होती है ना, सखरन वगैरह होती है, वो साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि फिर उसके बाद में पहले उनको बर्तनों को साफ़ कर लेते हैं, तब अच्छे बर्तन धुलते हैं, क्योंकि फिर उसमें थोड़ा वो लगा रह जाता है। वैसे अपन धो तो गंदे गंदे लगते हैं, तो पहले मैं पानी से साफ़ कर लेती हूँ बर्तनों को अच्छी तरह से, फिर उसके बाद में साफ़ करती हूँ। यहाँ पर फिर मैंने पानी भरने लग गई हूँ, मैं ताज़ा पानी भर लेती हूँ, क्योंकि अब गर्मी का मौसम है, नल थोड़े परेशान करते हैं, ऐसे ही आते हैं। कभी आ, आते तो खैर रोज़ है, पर कभी कभी थोड़ा परेशान कर देते हैं। सर्दियों में तो अच्छी तरह से आते हैं। गर्मियों में क्या है, लाइट लाइट हुई, नल हुए, सभी परेशान करता है गर्मियों में तो। और सर्दियों में तो मैं कोई दिक्कत नहीं होगी किसी चीज़ की, ना लाइट जाएगी ना पानी, खूब अच्छी तरह से पानी आएगा, सब कुछ आएगा। और गर्मियों में तो पूछो ही मत, सब कुछ परेशानी होने लगती है गर्मियों में। और यहाँ पे देखिए मैं बर्तन साफ़ करने लगी हूँ, मांजने लगी हूँ यहाँ पर अच्छी तरह से। और ये वीडियो फास्ट इसलिए चल रही है क्योंकि मैंने फास्ट कर दी थी, काम तो बहुत लेट में धीरे धीरे हो रहा था और मैंने फास्ट। और यहाँ पे देखिए मेरे बर्तन साफ़ हो चुके हैं, घर भी मैंने एकदम साफ़ कर दिया है, क्लीन एकदम। और फिर यहाँ पर देखिए ये नौटंकी मेरे साथ इतना मुझे परेशान करती है ना, बहुत साथ में ही लगी रहती है। उसके बाद में मैं यहाँ पर पूरा और सफाई कर रही थी अंदर से बाहर से, और क्या कहते हैं, फिर यहाँ पर देखिए मैं अपना पानी का मटका भरने लगी हूँ। और ये मटका क्या है, गर्मियों में अब हमने बिल्कुल भी फ्रीज का पानी नहीं पीते, बिल्कुल अनोखी क्या है उससे बीमार हो रही थी, तो इसलिए मैंने मटका मंगा के उसको ही भर के रख देती हूँ कमरे में, और वो इतना ठंडा हो जाता है, क्या कमरे में रख देती हूँ एसी में, तो बहुत ठंडा हो जाता है, एकदम चिल्ड पानी हो जाता है। तो हम सिर्फ मटके का ही पानी पीते, फ्रिज में तो मैं बिल्कुल पानी रखती ही नहीं हूँ, मटका भर के रख लेते हैं पीते हैं। और उसके बाद में देखिए ये मैं कपड़े धोने लगी हूँ यहाँ पे, और मेरे साथ में जब तक मैं बिल्कुल फ्री नहीं हो जाऊँगी जब तक ये लगी रहेगी। उसके बाद में मेरी पूजा का टाइम हो गया, नहा धोकर पूजा बना, पूजा करने का समय हो चुका है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा, साफ सफाई कर रही थी, वो ऊपर ऊपर की साफ सफाई होती है ना, वो कर रही थी थोड़ा, दो तीन दिन से की नहीं थी, वैसे पूजा कर लेती, अब मैं थोड़ी वैसे कर लेती हूँ साफ सफाई अंदर से, तो ऐसे मैं कर ले रही थी, अपनी पूजा की तैयारी कर रही थी। यहाँ पर <clears throat> सबको मैं अच्छी तरह से साफ करके ऊपर नीचे से <laughs> सब साफ कर करके रख रही थी यहाँ पर।
काफ़ी अच्छा लगता है नहा धो के अपने पूजा यहाँ पे मैंने फिर करने की पूरी। उसके बाद में अब मैं बस पूजा करके खाना बनाने जाऊंगी और खाना मैं नहा कर ही बनाती हूँ, क्योंकि कभी कभी होता है कोई रिश्तेदार आया या फिर कहीं जल्दी जाना है तभी मैं सुबह बगैर नहाए बना लेती हूँ। नहीं तो वैसे तो मैं हमेशा एक वो चांस पड़ता है कभी बिना नहाए बनाने का, नहीं तो मैं हमेशा खाना तो नहा कर ही बनाती हूँ। तो उसके बाद में अब बस मुझे खाना बनाने जाना है। और देखिए गाइस, यहाँ पर मेरा मंदिर एकदम साफ़ हो चुका है, बिल्कुल मैंने साफ़ कर दिया है, बर्तन वगैरह मांज के रख दिए थे अच्छे भगवान जी के, और पूजा वगैरह सब करके, और मैं यहाँ पे बिल्कुल फिनिश हो चुकी हूँ। और देखिए गाइस, फिर मैं यहाँ पर अपनी सब्जी निकाल के बैठ गई हूँ। अब मैं यहाँ पर आज बनाऊंगी मैं अरबी की सब्जी। अरबी की सब्ज़ी मेरी फेवरेट है, मुझे अच्छी लगती है बहुत। उसके बाद में मैं मेरा देखो कढ़ाई में तेल एकदम गर्म हो गया है और इसमें मैं अब डाल दूँगी अरबी, क्योंकि अरबी क्या है देखो कितनी तेज़ गर्म तेल हो गया था। अरबी को मैं फ्राई करके अच्छे से इसको फ्राई कर लूँगी, तब तक फ्राई करूँगी तब तक ये ब्राउन नहीं हो जाती। और उसके बाद में मैं सब्जी बना के इसको रेडी करती हूँ। और गाइस बहुत थक गई हूँ, इसके आगे मैं ब्लॉग अब बनाऊंगी नहीं, रोटी फोटी तो अब मैं बनाऊंगी वही होता है। इसके बाद मैं खाना ही बनाऊंगी फिर खाऊंगी बस। और मैं अपना ब्लॉग बस यहीं पर ही बस समाप्त करती।
तो दोस्तों आज का आपने मेरा रूटीन देख लिया होगा। बहुत से लोग कहते हैं मैं वीडियो बनाती रहती हूँ, कुछ काम तो करती ही नहीं हूँ। तो आज मैंने अपना पूरा पूरा तो काम बताया ही नहीं है, शॉर्ट शॉर्ट थोड़े से ले लेके मैंने डाल दिए थे। और गाइस ये मेरा रोज़ का रूटीन रहता है। और क्या कहते हैं, बस मैं अब वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। बाय बाय, गुड नाइट। अब आ रही है बहुत तेज़ नींद। और वो मेरा शाम शाम वो सॉरी सुबह का था, वो वाला मेरा सारा रूटीन मैंने आपको दिखाया था, वो सुबह का था। और शाम को फिर मैंने बनाई नहीं, शाम को भी वही रोटी सब्जी वही होता है, झाड़ा झाड़ू झाड़ू वगैरह लगाया जाता है, तो वो मैंने बनाया नहीं ब्लॉग। तो अब ये मैंने क्या कहते हैं रात को बस इस गुड नाइट बोलने के लिए <laughs> ब्लॉग बनाया। तो guys good night, bye bye. आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर।